नमस्कार दोस्तों, मैं रोहित सुथार आप सभी का स्वागत करता हूं और आज मैं एक नई vacancy के साथ में हूं, राइट, जो कि है Bihar state pollution control board से, राइट। तो चलिए फटाफट समझते हैं कि ये क्या vacancy है, कौन-कौन से कैंडिडेट इसमें, अ, इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्या इसकी रहेगी एसेंशियल क्वालिफिकेशंस, क्या इसकी मैक्सिमम और मिनिमम डेट रहेगी और vacancies, number of vacancies, number of post क्या कुछ है, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो एक तरह का ये appointment है for the junior research fellowship JRF and junior laboratory assistant lab assistant के लिए, राइट। तो मैं बता दूं आपको कि ये जो है Bihar state pollution control board द्वारा एक एप्लीकेशन फॉर्म जारी कर दिए गए हैं। और ये एक और चीज़ मेन इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, ये टेम्प्रेरी है, एक तरह का कॉन्ट्रेक्चुअल appointment है, राइट, परमानेंट नहीं, ये आपको ध्यान होना चाहिए। नमामि गंगे प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग है, ठीक है। और ये ध्यान रखना बिहार स्टेट में है, राजस्थान में नहीं है या किसी अदर स्टेट में नहीं है, टेम्प्रेरी है, राइट। और जस्ट जब तक प्रोजेक्ट आपका स्टार्ट रहेगा तब तक आपकी यहाँ पे ये जॉब जो है कंटिन्यू रहेगी, राइट। और इसमें आपको कोई गारंटी नहीं है कि आपको जो है वो रोज़गार देंगे, appointment या रेगुलेशंस के लिए वहाँ पे आपको कोई क्लेम नहीं कर सकते, राइट। फटाफट समझते हैं कितनी आपकी पोस्ट है। तो यहाँ पे तीन अलग अलग पोस्ट दे रखी है, दो तो आपके है जेआरएफ अलग अलग सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग है और एक आपकी है लैब असिस्टेंट। जेआरएफ में आप देख सकते हो आपका एक तो है फिजिको केमिकल एनालिसिस में, ठीक है, जिसमें आपके एमएससी होनी चाहिए केमिस्ट्री में या एनवायरमेंटल साइंस में, ठीक है, और साथ में आपके क्लियर हो, आपके क्लियर होना चाहिए यूजीसी नेट या CSIR NET, ठीक है, ये इसकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। फिर हम सेकंड पोस्ट जो है वो आपके है जेआरएफ ही है, लेकिन वो है micro biological biological monitoring and analysis, right. इसके लिए एमएससी मांगी गई है जिसमें आपकी होनी चाहिए माइक्रोबायोलॉजी की, माइक्रोबायोलॉजी में या बायोकेमिस्ट्री में या बायोटेक्नोलॉजी में या लाइफ साइंस में, ठीक है। और इसके साथ में आपके मैंडेटरी है, it means essential qualification है, आपका यूजीसी नेट या CSIR NET complete होना चाहिए। मैं ये आ, सोच रहा हूँ कि आपको ये पता होगा कि यूजीसी और CSIR NET क्या होता है, राइट। और एक ये है कि लैब असिस्टेंट, और लैब असिस्टेंट के लिए आपके पास में होना चाहिए bachelor of science in chemistry, life science and और, और आपके environmental science, right, and biochemistry. तो ये कुछ तीन अलग अलग पोस्ट है और जिसकी ये कुछ एसेंशियल क्वालिफिकेशन दी हुई है। और यहाँ पे आप जो है नंबर ऑफ पोस्ट एंड अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे क्लासिफिकेशन आप देख सकते हो। जैसे मैं आपको एक क्लियर करके बताता हूँ, जैसे जेआरएफ के बारे में बात करते हैं in the physico chemical analyse में, तो वहाँ पे एससी में दो पोस्ट दे रखी है, ठीक है, और फिर आपके एसटी में एक पोस्ट दे रखी है, एबीसी में दो पोस्ट दे रखी है, और बीसी में दो एक दो पोस्ट दे रखी है, ईडब्ल्यूएस में एक पोस्ट दे रखी है, अनरिजर्व कैटेगरी में दो पोस्ट है, कुल मिला के आपको जो है यहाँ पे टेन पोस्ट दे रखी है। तो अगर मैं टोटल पोस्ट के बारे में बात करता हूँ तो टोटल आपको ट्वेंटी वन पोस्ट देखने को मिल जाएगी। जेआरएफ सैलरी बेस रहेगा थर्टी सेवन थाउजेंड, जबकि लैब असिस्टेंट का रहेगा twenty five thousand and five hundred.
मैक्सिमम एज यहाँ पे जो है अनरिजर्व कैटेगरी के मेल के लिए थर्टी सेवन है और अगर आपकी कैटेगरी बीसी या ईबीसी है और मेल और फीमेल हो तो आपकी जो है मैक्सिमम एज फोर्टी रहेगी। अनरिजर्व फीमेल के लिए फोर्टी है, S T S C male female के लिए फोर्टी टू है। ध्यान रखना मिनिमम एज ट्वेंटी वन होनी चाहिए और एज कैलकुलेशन जो है वो वन वन ट्वेंटी फोर से आप कैलकुलेट कर सकते हो। कैसे करना है अप्लाई, बहुत सिंपल है। आपको एक ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना पड़ेगा। ये मैं आपको जो हाईलाइट करके बता रहा हूँ अभी, इस साइट पे आपको जाना पड़ेगा। इस एप्लीकेशन आई मीन इस नोटिफिकेशन का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आपको ये पीडीएफ डाउनलोड करना है। पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद में इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, अभी मैंने हाईलाइट कर दिया इसलिए क्लिक का ऑप्शन नहीं आ रहा है। हाईलाइट करने से पहले क्लिक का ऑप्शन आप देख पा रहे हो। यहाँ पे देखो ये जो एक हैंड आया ना, यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको आपके सामने एक जो है वेब पेज ओपन होगा जिसमें आपकी कुछ डिटेल मांगी जाएगी। उसको फिल करने के बाद में आप वहाँ पे सबमिट करोगे, राइट। ये फिलिंग आप सबमिट करोगे जिससे आपको मिलेंगे ID and password. ID password को आप फिल करके आपका पूरा एप्लीकेशन जो है वो आप पूरा भर सकते हो। एप्लीकेशन को भरने के बाद में जब आपने सारी जो एंट्रीज है वो एक्यूरेट भर दी है तो वहाँ पे आप फाइनल सबमिट कर सकते हो। ध्यान रखना फाइनल सबमिट तभी करना है जब आपकी सारी जो आपने फोटो अपलोड किया है, जो आपने सेल्फ अटेस्टेड टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और आपका यूजीसी नेट या CSIR NET की जो का जो शीट है, मार्कशीट है, वो सारे अपलोड किए वो पूरे प्रॉपर एक्यूरेट होने चाहिए। ये नहीं करना है कि टेंथ में ट्वेल्थ का कर दिया, ट्वेल्थ में टेंथ का कर दिया, ऐसा कोई मिस्टेक नहीं करना है। नेम प्रॉपर आपको फिल करना है उस फॉर्म में, फादर नेम, फोटोग्राफ वगैरह। आपका फोटोग्राफ जो है वो कलरफुल होना चाहिए। तो सारी एंट्री जब एक्यूरेट है तब आपको फाइनल सबमिट करना है। फाइनल जब सबमिट कर दोगे तो वहां से आपको मिल जाएगा एक तरह की एप्लीकेशन आईडी, राइट, जो आपके फर्दर रेफरेंस तौर पे ये आ, आपके पास में रखना है। इसका प्रिंट आउट भी आप अपने सॉफ्ट कॉपी में रख सकते हो, ठीक है। हार्ड कॉपी में कोई नेसेसरी नहीं है। कुछ नोट दे रखे हैं इस नोटिस में तो वो आप देख सकते हो। ध्यान रखना, सब बार बार ये पॉइंट आ रहा है, ये एक तरह की टेम्परेरी कॉन्ट्रेक्चुअल appointment है, परमानेंट नहीं है नमामि गंगे प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग में, ठीक है। डिपार्टमेंट आप देख लो, water resources, river development and Gang and Ganga rejuvenation under the ministry of the Jal Shakti, ठीक है। दूसरा है ये जो रिजर्वेशन का जो बेनिफिट है, एक्चुअल में ये बिहार स्टेट का, बिहार स्टेट की appointment है, तो जो बिहार के कैंडिडेट है उनको ही रिजर्वेशंस का बेनिफिट मिलेगा। अदर जो स्टेट के कैंडिडेट है, चाहे वो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हो, लेकिन उनको जो है अनरिजर्व कैटेगरी में उनका जो है काउंट होगा, राइट। और, और भी आपको कुछ डिटेल जाननी है तो आप इस पर्टिकुलर साइट पे जा सकते हो जो मैं अभी कर्सर से शो कर रहा हूँ। और कुछ क्वेरीज हो तो आप इस पर्टिकुलर मेल आईडी पे मेल भी कर सकते हो। स्टार्ट एक्चुअली एटीन जैन से हो गया है और इसका जो है लास्ट डेट है वो सेवन फेब्रवरी है, राइट। तो आप सेवन फरवरी से पहले पहले जो इंटरेस्टेड है वो एडवांस में फॉर्म फिल कर सकते हो। हो सकता है आप में से किसी की आ, किसी को इस फॉर्म की नीड हो, राइट। और जिसको भी नीड हो तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा, राइट। वापस बोल रहा हूँ मैं, ये टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है। जब तक प्रोजेक्ट रन करेगा तब तक आपकी जॉब है, उसके बाद में आप कोई वहाँ पे जो है लाइक वहाँ पे जो है आप परमानेंट नहीं रहोगे। अब और देख लेते हैं कि important instruction for the submission of online application for the contractual appointment of junior research fellowship JRF and physico chemical analysis, junior research fellowship, microbiological biological monitoring and analysis, junior laboratory assistant in the Bihar State Pollution Control Board. How to apply same है, मैंने पूरा पढ़ लिया है, कुछ नहीं है जो मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया था। सबसे पहले उस लिंक पे क्लिक करना है, जो भी आपको डिटेल पूछी जाती है पूरा आपको फिल करना है, उससे मिलेंगे आईडी पासवर्ड। आईडी पासवर्ड मिलने के बाद में मतलब रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आप फॉर्म फिल कर सकते हो। जब फॉर्म फिल कर दो, साइट डिटेल एक्यूरेट हो तो आप तो ही आपको फाइनल सबमिट करना है, क्योंकि उसके बाद में एडिट का ऑप्शन नहीं आएगा। फाइनल सबमिट करने के बाद में आपको मिल जाएगी एप्लीकेशन आईडी। एप्लीकेशन आईडी के बाद में आप जो है वो उसको आप रेफरेंस तौर पे आप रख सकते हो, राइट। जिसके पास में सीएस है, नेट वगैरह है, वही फॉर्म फिल कर सकते हैं, उसकी मार्कशीट भी अपलोड यहाँ पे करनी होगी, राइट। दूसरी बात है, एक कैंडिडेट जो है एक से ज्यादा फॉर्म अगर आ, वो अगर फिल करता है तो वो कंसीडर नहीं होगा। तो ध्यान रखना, एक कैंडिडेट एक ही फॉर्म फिल करना है, एक से ज्यादा फिल करेंगे तो वो उसका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। भारतीय लोगों के लिए है, national Indian nationals are eligible, right. दूसरी बात है कि फिजिकल मेंटल कंडीशन अच्छी होनी चाहिए, आपका बॉडीली हेल्थी होना चाहिए पर्सन जो जो कैंडिडेट है, ठीक है। फिजिकल डिसऑर्डर नहीं होना चाहिए और medical examination is not found, अगर वो प्रॉपर अगर मेडिकल तौर पे वो प्रॉपर कैंडिडेट नहीं पाया जाता तो उसको जो है अपॉइंट नहीं कर नहीं किया जाएगा। उसको इंग्लिश हिंदी लिखना और बोलना आना चाहिए। टेंथ मार्कशीट में जो आपकी एज मेंशन है वही आपकी एज जो है वहां पे डिटरमाइन की जाएगी, तो ये आपको ध्यान रखना है। टेंथ मार्कशीट में आपका नेम, फादर नेम और age, I mean birth of date, वही आपके जो है वहां पे एक्यूरेट मानी जाएगी, राइट। दूसरी चीज मैं ये बताना चाहूंगा कि कोई भी अगर आप इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन फिल करते हो तो आपका फॉर्म कैंसिल हो जाएगा, आप एग्जाम आई मीन आप जो है अपॉइंट नहीं कर दिए जाओगे, राइट। और ये वही है बिहार स्टेट के लिए जो है रिजर्वेशन बेनिफिट है, अदर के लिए नहीं है। और जो बिहार के स्टूडेंट है जिनको रिजर्वेशन चाहिए और रिजर्वेशन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको का, उनको कास्ट सर्टिफिकेट जो है साथ में जो है अपलोड करना होगा, राइट। और पोस्ट जो है इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है और कैंसिल भी हो सकती है, तो इसके लिए आप कोई क्लेम नहीं कर सकते हो, आपका क्लेम वहां पे एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, वो सारा बोर्ड जो है डिसाइड करेगा, ठीक है। सिलेक्टेड कैंडिडेट जो है उनको एक एग्रीमेंट साइन करना होगा जिसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशन होगी, और आप जो ईमेल आईडी आप जो वहाँ पे आप, आपके रजिस्ट्रेशन में आप फिल कर रहे हो वो उसी ईमेल आईडी पे फर्दर जो है कम्युनिकेशन आपसे किया जाएगा, राइट। तो आपकी ईमेल आईडी एक्टिव होनी चाहिए at least for the one year.
बाकी आप देख लीजिए, the candidate will receive all communication in the active email ID provided by them, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। और अगर कोई राइट ऑल राइट, अब देखो जरा सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा। सबसे मेन आप देख लो तो जो जेआरएफ के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसका selection procedure on the basis of UGC NET या CSIR NET, उनके मार्क्स के बेसिस पे होगा, राइट। दूसरी बात करें आपके मास्टर्स और ये, राइट। दू, दूसरी बात करें जो लैब असिस्टेंट है उनका जो बैचलर ऑफ साइंस है, मतलब जो उनका ग्रेजुएशन है उसके बेसिस पे होगा और उसके बेसिस पे शॉर्ट लिस्ट बना दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद में आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ध्यान रखना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है उसमें अगर आपके बीएससी या एमएससी में जो सेमेस्टर वाइज अगर आपके हुआ है, वैसे तो एमएससी सेमेस्टर वाइज ही होती है जहां तक मुझे इन्फॉर्मेशन है, अभी आई थिंक बीएससी भी सेमेस्टर वाइज होना स्टार्ट हुई, तो सभी सेमेस्टर की आपको हार्ड कॉपी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के साथ में आपको कैरी करनी होगी, राइट। और उसके साथ में आपका जो CSIR NET specially for the JRF, JRF के दोनों पोस्ट के लिए आपको CSIR NET का स्कोर शीट है वो आपको साथ में रखना होगा ओरिजिनल वाला, ठीक है। और अगर मान लो कोई कैंडिडेट किसी और ऑर्गेनाइजेशन में, किसी और इंस्टीट्यूट में अभी फिलहाल वर्किंग है, तो वहां से उनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम तक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट वहां से इशू कराना पड़ेगा, राइट। स्टार्ट मैंने बता दिया, डेट 18 जैन से हो गया है, लास्ट का 7 फेब है, आज हो गई है 2 फेब, तो आपको ये पता होना चाहिए। इसके जिस पोस्ट के रेस्पेक्ट में यहाँ पे हिंदुस्तान जो है वहाँ पे ये एडवर्टाइजमेंट पब्लिक हो एक बार हुई थी और दैनिक जागरण में ये भी आपको नोटिफिकेशन साथ में इंक्लूड हो आपको हुआ देखने को मिलेगा, राइट। तो आई होप ये जो है कुछ नेसेसरी कैंडिडेट के लिए जो है बहुत हेल्पफुल रहेगा। नशे से बचने का है एक ही उपचार, दृढ़ संकल्प और परिवार से प्यार। तो भाई आपको नशा बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप नशा कर रहे हो और प्यार तो कर सकते हो, अच्छा ये अलग है, ठीक है, तो आपको जो है इस ये पोस्ट में आपको अपॉइंट नहीं आपको किया जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया था हेल्थी पर्सन होना चाहिए, ठीक है, दुबले पतले थोड़ा हेल्थी रहना आप, ऑलराइट। तो आई होप आपको ये जो है एक इन्फॉर्मेशन थी vacancy पर्पस पे। बाकी ये आपको सेल्फ ही एक बार आप पढ़ लेना, मैंने फटाफट बता दिया ऊपरी ऊपरी तौर पे ताकि मेंशन हो जाए कि हाँ मुझे इस पे और क्वेरी करनी है कि नहीं करनी है, राइट। तो आई होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो डेफिनेटली आपको क्या करना है पता ही है, सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, जो जो जितने ऑप्शन यूट्यूब ने दे रखे हैं सारे ऑप्शन आपको ये अप्लाई करना है। इतना आप टाइम मेरे लिए निकाल सकते हो, अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हो। मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी रिक्वायरमेंट, appointment या कोई वैकेंसीज या किसी केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में, राइट। मैं हूं रोहित सुतार, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय श्री राम। बने रहिए Rohit E Chemistry के साथ में। धन्यवाद।